सामाजिक कार्यकर्ता व भाजपा नेता राहुल सिंह की ओर से सभी क्षेत्रवासियों, प्रदेशवासियों एवं देशवासियों को होली पर्व की हार्दिक हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएँ।
देखिए, हम लोग राजनीतिक दल से बिलोंग करते हैं तो हमारे लिए इस होली के साथ साथ 2024 की होली बहुत ही महत्वपूर्ण होली है, क्योंकि हम इस बार नरेंद्र मोदी के सपनों की भारत दो हज़ार सैंतालीस में विकसित भारत का जो संकल्प उन्होंने लिया है, उसके साथ इस होली को हम लोग इस बार खेल रहे हैं। इस बार हम लोग उनका जो संकल्प है, अब की बार 400 पार, उसकी तैयारी के साथ ये होली हम लोग खेल रहे हैं। तो ये भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के लिए 2024 की होली आने वाले भारत के भविष्य की होली होने वाली है।
अब जो होली जानता है यहाँ के होली मतलब कि क्या आपको लग रहा है कि अब की बार फिर से मोदी जी आ रहे हैं?
आपको इसमें कोई संदेह लग रहा है? आपको संदेह है इसमें? किसी भी आप सरकार को अगर आप देखेंगे कि हमारे इस दस साल के कार्यकाल में जो इच्छा शक्ति हमारे प्रधानमंत्री ने दिखाया है, उसके साथ पूरे भारत ही नहीं, आपने अभी देखा दो तीन रोज़ पहले आपने न्यूज़ में देखा होगा कि नरेंद्र मोदी के समर्थन में लंदन में एक बहुत बड़ी रैली निकाली गई थी, जो कि ये दर्शाता है कि हमारे जो प्रधानमंत्री हैं वो सिर्फ भारत के ही नहीं पूरे विश्व के राजनेता हो गए हैं। और वो आने वाले जो भविष्य में अभी दस साल मेरे समझ से नरेंद्र मोदी को कोई हटाने वाला नहीं है, क्योंकि विपक्ष जहाँ एक तरफ इसलिए लड़ रहा है कि अपने परिवार को कैसे बचाया जाए। अभी आपने देखा हमारे बिहार की राजनीतिक स्थिति, यहाँ भी संघर्ष है अपने परिवार को बचाने की, और एक तरफ भारत को पूरा परिवार मानने वाले लोग हैं, तो ये अपने परिवार और भारत के परिवार के बीच की लड़ाई है। इसलिए मुझे नहीं लगता है कि कोई इसमें कंपटीशन भी है।
जो होली है रंगोत्सव मन रहा है तो जीत के जीत के रूप में मनाए पूरा आपके देशवासी।
बिल्कुल बिल्कुल, जीत के रूप में ही नहीं, 400 पार के लक्ष्य के साथ नरेंद्र मोदी ने जब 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 कहा है, आप देखे होंगे 2014 में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के लिए था कि हर हर मोदी घर घर मोदी, तो आपने देखा। उसके बाद 19 में एक बार फिर मोदी सरकार का जो हम लोगों का संकल्प था, तो उसको भी हम लोग 300 पार का जो नारा था 300 पार किए। इस बार नरेंद्र मोदी ने संकल्प लिया है कि हम 400 पार करेंगे।
तो 400 पार जब नरेंद्र मोदी ने कह दिया है तो उस वो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के लिए वो एक बहुत बड़ी ताकत हो जाती है और उसी तैयारी के साथ हम लोग लगे हुए हैं।
बी विजय जी भी अभी तो हमारे यहाँ सांसद आर के सिंह आरा से खड़ा हो रहे हैं।
जी जी आपका परिचय।
खड़ा हो रहे हैं।
देखिए, हमारे सांसद दस साल से मोदी जी के साथ साथ कैबिनेट में मंत्री भी रहे हैं, लगभग एक दो वर्षों को शुरुआती छोड़ करके। उन्होंने भी बिहार और आरा में विकास किया है। रही बात अभी टिकट बंटवारे की, तो जब तक भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता किसी राजनीतिक व्यक्ति का शिकार नहीं होता है कि हम हमारे सांसद हैं, हम उनको अपना पूरा सहयोग है हमारा उनके साथ, लेकिन जब तक हम लोगों को ऊपर से टिकट सिंबॉलिक नहीं होता है तो हम लोग कमल को जानते हैं। तो इसलिए सांसद जी को अगर टिकट मिलता है तो उनके साथ हम लोग हैं। हम लोगों को ये आश्वासन है कि जब तक ये ना हो जाए तो टिकट पर कोई बात नहीं होना चाहिए।
नहीं आर के सी से बात हुआ आर के सी खुद कर रहे हैं कि आरा चुनाव हम लड़ रहे हैं।
लड़ रहे हैं तो हम लोग उनके साथ हैं, वो हमारे
तो इसको लेकर भोजपुर वासियों से क्या अपील करना चाहेंगे?
भोजपुर वासी पूरी तरीके से, भोजपुर वासी ही नहीं, अभी 370 देखिए हम लोग उस योजना पर काम कर रहे हैं कि हमारा लक्ष्य है कि पिछली बार जितने हम लोग बूथों पर वोट लाए थे, उसके अपेक्षा हर बूथ पे 370 धारा भारतीय जनता पार्टी के इस कार्यकाल में सरकार ने हटाया है, तो हर बूथ पे कम से कम हम लोग 370 वोट को बढ़ाने का जो संकल्प लिए हुए हैं, उसके साथ भोजपुर में भी हम लोग उसी रणनीति के साथ लगे हुए हैं।
होली के लेकर क्या शुभकामना देना चाहेंगे?
होली के साथ पूरे भोजपुर वासियों को मेरा बहुत बहुत शुभकामना। होली के रंग हर्षोल्लास के साथ मनाए, आपसी भाईचारा के साथ मनाए। साथ ही साथ रमज़ान का महीना चल रहा है और होली बीच में है, तो हम ये अपील करना चाहेंगे कि हमारे सभी भाइयों से अनुरोध होगा कि इस रमज़ान के महीने में, पाक महीना है मुसल मुसलमानों के लिए भी, तो सभी लोग आपस में भाईचारे के साथ होली मनाएं। किसी भी तरह का कोई इसमें राजनीतिक और किसी भी प्रेरित होकर के उसका शिकार ना हो और अच्छे से इस होली को मनाए और नरेंद्र मोदी के संकल्प के भारत को मजबूत करने के लिए इस बार अपना बहुमूल्य समय जो है सौ दिन का, वो ज़रूर दे भारतीय जनता पार्टी के लिए।
अपना परिचय दे दें।
राहुल सिंह, महामंत्री, भारतीय जनता युवा मोर्चा भोजपुर।